सब को नमस्कार आज मैं बहुत खुश हूँ पंजाब के लोगों के लिए खुश हूँ देश के लोगों के लिए खुश हूँ पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी ने आज बहुत शांदार एलान किया इस देश के गरीबों के लिए पंजाब के गरीबों के लिए औ मैं समझता हूँ कि पूरे देश पे आने वाले समय में इसका असर बढ़ेगा भवंतमान जी ने अलान किया है कि पंजाब में गरीबों का राशन उनके घर-घर तक पहुंचाया जाएगा डोर्स्टेप डिलिवरी ओफ राशन घर-घर राशन योजना अभी आजादी के 75 साल बाद भी एक गरीब आदमी को अपना गेहूं चावल महीने का जो राशन होता है जो सरकार देती है वो राशन लेने के लिए लंबी-लंबी लाइनों में लगना पड़ता है छुट्टी लेनी बढ़ती है धेरो तकलीफे उठानी बढ़ती है आज जमाना ये आगया कि एक फोन करो और फोन के उपर और और करो और पीजा आपके घर आ जाता है सारा समान आपके घर आ जाता है लेकिन राशन लेने के लिए गरीब आदमी को लंबी-लंबी लाइनों में लगना पड़ता है तो घर-घर राशन योजना के तहट लोगों का गेहूं या आटा या दाल जो भी ये चावल वो अच्छी सी पैकिंग करके बोरी में पैकिंग करके आपके घर का जितना भी मनता है वो आपके घर में सरकार हर महीने आपके घर में देखे आएगी पंजाब के गरीबों को इससे बहुत फाइदा होगा तो मैं पंजाब के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं मैं समझते हूं यह जल्दी लागू होगा आज हैलान किया गया है दिल्ली में पिछले चार साल से हम लोग इस योजना को डोर स्टेप डिलिवरी ऑफ राशन की योजना को लागू करने के लिए बहुत संघर्ष कर रहा है है सब कुछ हो चुका था हमने सारा काम कर लिया था केंद्र की भाजबा सरकार ने इसको रोक दिया इसे करने नहीं दिया यह सही नहीं है लेकिन अंग्रेजी में कहावत है जिस आइडिया का समय आ चुका उसको कोई नहीं रोक सकता उसको कोई ताकत नहीं रोक सकती फिर उसके पीछे कुद्रत लग जाती है अब इसका आइडिया आ चुका है इसका समय आ चुका है तो ये तो लागू होगा दिली में नहीं लागू करने दिया कोई बात नहीं पंजाब में लागू करेंगे पंजाब में लागू होगा सारा देश देखेगा सारे देश के लोग इसकी मांग करेंगे पूरे देश में लागो होगा जैसे आज महला क्लिनिक दिल्ली में बने पूरे देश में बन रहे हैं दिल्ली के अंदर जो जो चीजे लागो कर रहे हैं पूरे देश में लागो होती जा रही है पिछले कुछ वर्षों में आप लोगों ने सब ने देखा कि किस तरह से दिल्ली के लोगों के कामों को रोका गया किस तरह से हम महला क्लिनिक बनाना चाहते थे महला क्लिनिक को दो साल तक रोक लिया लेकिन फिर बनाय हैं हम लोगों ने CCTV कैमरे पूरे दिल्ली में लगाना चागते थे उनको तीन साल तक फाइल रोक दी, केंदर ने ने स्कूल बनाना चाते हैं उनको रोका जाता है अस्पताल बनाना चाते हैं उनको रोकने की कोशिश की जाती है पिछले 75 साल से इस देश के लोगों को रोका गया है हर कदम पे रोका गया है लोग आगे बढ़ना चाहते हैं लोग विकास करना चाहते हैं लोग प्रग्ति करना चाहते हैं उन्हें रोका जाता है इस देश के लोग बहुत अच्छे हैं इस देश के लोग बहुत इंटेलिज है इस देश के लोग तरक्की करना चाहते हैं लेकिन उनके और 75 साल से रोका जा रहा है लेकिन अब लोग रुकने वाले नहीं है अब लोगों ने ठान लिए अब लोग सब्सक्राइब हैं कि दो राज्यों के अंदर लोगों ने कटर मांदार सरकार बना दी अब यह देश तरक्की करेगा अब यह देश आगे बढ़ेगा निए सब लोगों को कहना चाहता हूं अब वित तो को कहना जाता हूं जो इस देश को रोकने की कोशिश कर रहे हैं कि आप जो मरजी कर लिजिए अब ये देश रुकने वाला नहीं है